नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे पंचायत चुनाव 2021 के बारे में। Bihar विधानसभा चुनाव 2020 समाप्त होने के बाद एक बार फिर से 2021 में Bihar निर्वाचन आयोग चुनाव की तैयारियों में जुट गया है। चुनाव आयोग के साथ साथ प्रशासनिक स्तर पर भी इसकी तैयारी शुरू हो गई है। इधर चुनाव की सुगबुगाहट को देख प्रत्याशी भी अब मतदाताओं के दरवाजे पर पहुंचने लगे हैं। चुनाव लड़ने की इच्छा रखने वाले प्रत्याशी अपने समर्थित लोगों के साथ पंचायत का दौरा करने लगे हैं। ऐसे में उनका कहना है कि चुनाव के तारीख की घोषणा होने के बाद बहुत कम समय बचता है, ऐसे में लोगों से मिलना शुरू हो गया है। संभावना जताई जा रही है कि अगले साल 2021 में मार्च से मई के बीच पंचायत चुनाव हो सकता है। चुनाव आयोग विचार कर रहा है कि पंचायत चुनाव अधिकतम नौ चरणों में। पंचायत चुनाव को लेकर जारी विज्ञप्ति में राज्य निर्वाचन आयोग ने Bihar के सभी 38 जिलों के जिलाधिकारी को जिला निर्वाचन पदाधिकारी एवं जिला पंचायती राज पदाधिकारी को जिला उप निर्वाचन पदाधिकारी नामित किया है। प्रदेश के जिलाधिकारी और पंचायती राज पदाधिकारी को Bihar पंचायती राज अधिनियम 2006 एवं Bihar पंचायत निर्वाचन नियमावली 2006 के तहत आयोग ने उन्हें यह जिम्मेवारी सौंपी है। आयोग के अनुसार पंचायत आम निर्वाचन 2021 एवं आम निर्वाचन के पश्चात पंचायतों में कतिपय कारणों से होने वाले रिक्त पदों के उपचुनाव को लेकर यह जिम्मेदारी सौंपी गई है। चुनाव आयोग के सचिव योगेंद्र राम ने कहा कि सभी जिलाधिकारी सह जिला निर्वाचन पदाधिकारी को वर्ष 2021 में मार्च से मई के बीच में त्रिस्तरीय पंचायतों एवं ग्राम कचहरियों का आम चुनाव कराए जाने की संभावना है। पंचायत चुनाव को लेकर बूथों के गठन की तैयारी शुरू हो गई है। राज्य निर्वाचन आयोग ने स्पष्ट किया है कि पंचायत चुनाव में बूथों के गठन में खास एहतियात बरती जाएगी। इसको लेकर आयोग द्वारा विस्तृत दिशा निर्देश तैयार किया गया है। इसमें यह भी कहा गया है कि मुखिया के घर के 100 मीटर के अंदर बूथों का गठन नहीं किया जाएगा। आयोग ने यह भी स्पष्ट कर दिया है कि कोई भी बूथ थाना, अस्पताल, डिस्पेंसरी, मंदिर, मस्जिद, गिरजाघर एवं धार्मिक स्थल पर नहीं बनाया जाएगा। बूथों को सरकारी, अर्ध सरकारी या पंचायत भवन या मनरेगा भवन में ही स्थापित किया जाएगा। आयोग ने यह भी कहा है कि जहां पर सरकारी या अर्ध सरकारी भवन नहीं होंगे वहां पर सरकारी जमीन पर चलंत बूथ बनाया जाएगा। एक पंचायत में अधिकतम दो चलंत बूथ ही बनाए जा सकते हैं। माना यह भी जा रहा है कि पंचायत आम चुनाव में 15 से 20 फीसदी मतदाताओं की संख्या में वृद्धि हो सकती है। ऐसे में एक बूथ पर 700 मतदाता होंगे। एक मतदाता को पंचायत चुनाव में छह प्रत्याशियों के लिए एक साथ मतदान करना होगा। ऐसे में यह भी कहा जा रहा है कि मतदान सुबह सात बजे से शाम पाँच बजे तक आसानी से संभव हो सकेंगे। मतदाताओं की सुगमता को देखते हुए यह कोशिश की जा रही है कि बूथ दो किलोमीटर से अधिक दूरी पर नहीं होगी। बताया तो यह भी जा रहा है कि 2021 इक्कीस में होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर कहा जा रहा है कि इस बार से Ballot Paper की तरह EVM से चुनाव कराए जाने पर विचार किया जा रहा है। राज्य चुनाव आयोग ने पंचायती राज विभाग को EVM के माध्यम से चुनाव कराने का प्रस्ताव भेजा था, जिसमें तर्क दिया गया है कि अधिक पारदर्शिता लाने में मदद मिलेगी, मतगणना विसंगतियों की जांच होगी और इसमें धांधली की भी संभावना कम होगी। पंचायती राज विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव अमृत लाल मीणा ने बताया कि हमें SEC से प्रस्ताव मिला है कि इस पर विचार किया जा रहा है। Bihar से जुड़ी ऐसे ही ताजा तरीन वीडियो के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।